अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज है 21 दिसंबर 2020 और आज का जो टॉपिक है हमारा वो है solubility प्रोडक्ट, ठीक है। But before going ahead we need to learn first the term sparingly soluble salt और स्लाइटली सॉल्युबल सॉल्ट। यानी solubility प्रोडक्ट की जो टर्म है ये इस्तेमाल की जाती है स्लाइटली सॉल्युबल या स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट के लिए। तो इस टॉपिक को पढ़ने से पहले हमें पहले ये जानना ज़रूरी है हमारा कि स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट या स्लाइटली सॉल्युबल सॉल्ट क्या होता है। सो, पहले देख लेते हैं स्पैरिंगली या स्लाइटली सॉल्युबल सॉल्ट्स क्या होते हैं। ऐसे सॉल्ट्स जो कि पानी में बहुत कम हल होते हैं उन्हें हम स्लाइटली या स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट कहते हैं, ठीक है। यानी आप इनको वाटर में जब डिज़ोल्व करते हैं तो ये बहुत ही कलील मिकदार के अंदर पानी में डिज़ोल्व होते हैं, बाकी अनडिज़ॉल्व फॉर्म के अंदर ही वाटर के अंदर मौजूद रहते हैं। मिसाल के तौर पर आप चौक लें, चौक चौक का पाउडर, ठीक है। चौक बेसिकली क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट है। आप चौक के पाउडर को अगर आ, पानी में डालें तो वो बहुत हद तक, बहुत कम हद तक हल होता है और बाकी के सारा क्या हो जाता है कि बॉटम ऑफ the glass में सेटल डाउन हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे सॉल्ट्स को हम क्या कहते हैं, स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट। मैंने यहाँ इस बात को लिख भी दिया है कि the salts which partially or less dissolve in water are called sparingly soluble salts. इन्हीं स्पैरिंगली और स्लाइटली सॉल्युबल सॉल्ट्स भी कहते हैं, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल में बहुत सारे इस तरह के सॉल्ट है, लाइक सिल्वर क्लोराइड है, लाइक कैल्शियम कार्बोनेट है जिसकी मैंने अभी मिसाल दी, चौक जिसे हम कह रही हूँ। इसके अलावा लेड आयोडाइड है, लेड आयोडाइड है, लेड क्रोमेट है, बेरियम सल्फेट है, कैडमियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम सल्फेट है एंड सो ऑन। और भी बहुत से एग्जाम्पल हैं। बुक के पेज नंबर 183 पे देखिएगा, वहाँ एक पूरा टेबल दिया हुआ है, वहाँ देख लीजिएगा कौन कौन से सॉल्ट्स अवेलेबल हैं। थोड़ी एग्जाम्पल अपने जहन में रखिएगा ताकि अगर एग्जाम में इस तरह का आ जाए कि इनमें से कौन सा सॉल्ट स्पैरिंगली सॉल्युबल है तो फिर आप उसको क्लिक कर सकते हैं कि भाई these are the examples of the sparingly soluble salt. तो अब इसी की एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं सिल्वर क्लोराइड ले रही हूँ। अब जैसे हमने ले लिया silver chloride, sparingly soluble salt है ये हमारा, बहुत कम पानी में हल होता है, ठीक है। अब जब हमने इसको वाटर में जब हम डिज़ोल्व करने लगेंगे तो क्या होगा, ये कुछ पानी के अंदर डिज़ोल्व होगा और डिसोसिएट हो जाएगा अपने आइंस में, ठीक है। अच्छा, कुछ हद तक हल होगा और फिर क्योंकि ये स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट है और इसको भी हम रिवर्सिबल रिएक्शन की साइन से डिनोट करते हैं, तो कुछ जो है वो डिज़ोल्व हो जाएंगे और बाकी अनडिज़ॉल्व फॉर्म के अंदर मौजूद रहेंगे। और फिर क्या होगा, इसे डिसोसिएट होकर सिल्वर और क्लोराइड के आइंस बनाएंगे। कुछ जब तक इक्विलिब्रियम अचीव नहीं हो जाएगा, यानी कि फिर से वापस बैक कर जाएंगे ए जी, ए जी सी एल के अंदर, फिर से वापस जाएगा ए जी, और जब तक इक्विलिब्रियम कायम नहीं हो जाएगा, और जब इक्विलिब्रियम कायम हो जाएगा तो आप देखेंगे कि इक्विलिब्रियम के ऊपर डिजॉल्व आयन भी मौजूद होंगे और अनडिजॉल्व सॉल्ट भी क्या होगा, मौजूद होगा। तो इस, इस इक्वेशन का अगर हमें केसी निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे? ठीक है जी, ये अनडिजॉल्व फॉर्म में है और ये डिजॉल्व आइंस हैं, ठीक है। अच्छा, केसी की अगर इस, इस इक्वेशन के लिए हमें केसी एक्सप्रेशन लिखना हो तो वही आ जाएगा Kc concentration of product upon concentration of the reactant. Product हमारा क्या है, डिजॉल्व आयन की कंसंट्रेशन है जो कि प्रोडक्ट साइड पे मौजूद है, तो that will be equal to the concentration of silver ions and the concentration of chloride ion, and in the denominator आ जाएगा the concentration of undissolved silver chloride ion, silver chloride salt. ठीक है, तो ये आ गया जनाब। ठीक है, अब अगर देखा जाए तो ये जो सिल्वर क्लोराइड है जब इक्विलिब्रियम अचीव हो जाएगा तो फिर इस, इसकी तो, अ, मिकदार के अंदर कोई तब्दीली नहीं आएगी, और ये है भी कैसा, अनडिसोसिएटेड फॉर्म के अंदर मौजूद है। और जब यानी कि सॉल्ट एक हद तक ही हल होगा, जितनी उसकी कैपेसिटी है, हर एक सॉल्ट की एक अपनी कैपेबिलिटी होती है कि भाई वो कितना हद तक हल हो सकता है। टेम्परेचर उसकी solubility में अहम किरदार अदा करता है। अगर हम टेम्परेचर बढ़ा दें तो वो कुछ हद तक उसकी solubility बढ़ सकती है, लेकिन उसके बाद भी क्या हो जाएगा, जब वो सॉल्ट का जो सोल्यूशन है वो सैचुरेटेड हो जाएगा तो फिर मज़ीद वो हल नहीं हो पाएगा। तो इक्विलिब्रियम जब अचीव हो जाता है तो वो वही सैचुरेटेड पोजीशन के ऊपर पहुँच जाता है, और जब वो सैचुरेशन पोजीशन के ऊपर आ जाता है तो फिर ये मज़ीद ए जी सी एल या जो अनडिजॉल्व फॉर्म में हमारा सॉल्ट है वो मज़ीद डिजॉल्व नहीं होगा। ये क्या हो जाएगी, इसकी कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट, यानी इस पर मज़ीद तब्दीली नहीं आएगी। तो केसी बराबर है किसके, concentration of dissolved ion and concentration of the undissolved ion, जो कि इक्विलिब्रियम पे ये भी क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। तो इस कांस्टेंट मिकदार को हम किसी कांस्टेंट से रिप्लेस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर हमने इस कांस्टेंट को रिप्लेस कर दिया, फॉर एग्जांपल के सी बराबर है, अब ये जो ए जी एज मतलब सिल्वर आयंस की कंसंट्रेशन है और ये जो क्लोराइड आयन की कंसंट्रेशन है, ठीक है, ये तो वेरी कर सकती है लेकिन टेम्परेचर की बुनियाद पर, यानी कि अगर टेम्परेचर हम बढ़ा दें, लेकिन एट इक्विलिब्रियम ये जो ए जी सी एल है ये हमारा कांस्टेंट हो जाएगा, मज़ीद डिजॉल्व नहीं होगा। ठीक है, मज़ीद डिजॉल्व हमारा ये सॉल्ट नहीं होगा। तो हमने क्या करा, इसको एक और कांस्टेंट से क्या कर दिया, इसको रिप्लेस कर दिया। फ़र्ज़ किया, क्योंकि तो इसमें तब्दीली नहीं आ रही ना, कांस्टेंट हो गया, तो इस कांस्टेंट मिकदार को हमने एक दूसरे कांस्टेंट that is के डैश से रिप्रेजेंट कर दिया कि भाई इसमें तब्दीली नहीं हो रही। ठीक है, ये कांस्टेंट हो गया है और ये ऊपर हमने ले लेके आ गए कंसंट्रेशन ऑफ डिजॉल्व आयन। तो के सी बराबर हो गया कंसंट्रेशन ऑफ डिजॉल्व आयन और यहाँ इसको के डैश जो कि अनडिजॉल्व सॉल्ट की कोई ना कोई कॉन्सेंट्रेशन है। अब देखा जाए तो एक कांस्टेंट ये है के सी और एक कांस्टेंट के डैश, इन दो कांस्टेंट को हम एक जगह पे ले आते हैं तो ये यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर डिवाइड कर रहा है, उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई करेगा।
K dash will be equal to concentration of Ag ion and concentration of chloride ion. ठीक है, अब ये दो कांस्टेंट आपस में क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। इन दो कॉन्स्टेंट्रेट कॉन्स्टेंट्स की के प्रोडक्ट को हम क्या कर सकते हैं, एक तीसरे कांस्टेंट से रिप्लेस करते, कर सकते हैं। और फर्ज किया कि वो जो तीसरा कांस्टेंट है वो है Ksp. तो Ksp will be equal to concentration of the silver ion and the concentration of the chloride ion. इन दो कांस्टेंट को के प्रोडक्ट को हमने एक तीसरे कांस्टेंट से रिप्लेस कर दिया, that is Ksp, and it is called constant of solubility product. ठीक है, तो ये Ksp basically क्या कहलाता है, solubility product, and it's define at equilibrium the concentration of the dissolved ion of the sparingly soluble salt. यानी कि ये Ksp basically क्या है, सो Ksp को कैसे डिफाइन कर, कर सकते हैं हम कि Ksp is the, is, is the product of ionic concentration of the dissolved ions. ये देखिए आयोनिक कंसंट्रेशन है ना ये, और कैसे, जब हमने इसको बताया था कि ये डिसॉल्व हो गए थे और डिसॉल्व आयन का पहले हमने केसी एक्सप्रेशन लिखा, फिर उस केसी एक्सप्रेशन से हमने, अ, Ksp की वैल्यू या एक्सप्रेशन एवैल्यूएट किया हमने और बताया कि Ksp basically क्या है, ये डिसॉल्व आयन की कंसंट्रेशन की प्रोडक्ट है। इसी बात को लिख भी दिया कि Ksp is the product of ionic concentration of the dissolved ions and it varies with temperature, और ये तब्दील हो जाती है थोड़ी सी वैल्यू विद अगर हम टेम्परेचर को तब्दील करेंगे तो हर एक सॉल्ट की एक ख़ास हद तक डिसॉल्व होने की सलाहियत होती है और ख़ास टेम्परेचर पे अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होगा, उसकी सॉल्युबिलिटी में भी फिर थोड़ा बहुत इजाफा हो सकता है और होता भी है। मिसाल के तौर पर ये तो हम स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर फ़र्ज़ करें कि फ़र्ज़ करें कि गिलास में हमने सिल्वर क्लोराइड का एक चम्मच डाला। अब एक चम्मच समझ लें कि फॉर एग्जांपल एक चम्मच में हंड्रेड ग्राम्स है, ठीक है। अब जब हमने उसे डिज़ोल्व किया तो हंड्रेड ग्राम में से सिर्फ क्या हुआ कि फाइव ग्राम जो है वो डिज़ोल्व हुआ, बाकी नाइन्टी फाइव ग्राम अनडिजॉल्व फॉर्म में ही इस ग्लास के अंदर मौजूद है, ठीक है। किस टेम्परेचर के ऊपर, ट्वेंटी फाइव सेंटीग्रेड के ऊपर। लेकिन अब हम क्या करें, इसी सॉल्यूशन को अगर गर्म करें और फ़र्ज़ करा कि इस टेम्परेचर को हम ले जाते हैं फिफ्टी सेंटीग्रेड के ऊपर, यानी टेम्परेचर हमने डबल कर दिया। अच्छा, अब टेम्परेचर जब हमने डबल किया तो क्या होगा, मॉलिक्यूल्स के दरमियान मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, कोलिजन्स बढ़ जाएंगे। जब कोलिजन्स बढ़ जाएंगे तो फिर क्या होगा, उनकी, अ, जो सॉल्युबिलिटी है वो थोड़ी बढ़ जाएगी। फ़र्ज़ किया अब फिफ्टी, फिफ्टी सेंटीग्रेड के ऊपर पहले कितने थे, फाइव ग्राम डिजोल्व हुए हुए थे। अब फ़र्ज़ करा कि सेवन ग्राम डिजोल्व हो गए, यानी कि टू ग्राम्स और बढ़ गए टेम्परेचर को बढ़ाने से, ठीक है? तो टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होता है? सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होती है। तो फिर क्या होगा? उसकी जो भी Ksp की वैल्यू होगी वो क्या होगी? वो भी फिर वेरी करेगी विद द टेम्परेचर। समझ रहे हैं बात को? तो टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्ट की सॉल्युबिलिटी में इजाफा होता है, ठीक है? तो अच्छा, ये जो स्पैरिंगली सॉल्युबल, अब चूँकि ये कैसे सॉल्ट है, मुकम्मल तौर पर हल नहीं हो रहे, थोड़ी मिकदार में हल हो रहे हैं, लेकिन टेम्परेचर को बढ़ाने से थोड़ी बहुत इनकी सॉल्युबिलिटी बढ़ सकती है। अगर हमें किसी सॉल्ट की Ksp की वैल्यू पता हो कि भाई इस टेम्परेचर पर इसकी Ksp की वैल्यू इतनी है, तो हमें आइडिया हो जाता है कि ये सॉल्ट किस हद तक डिज़ोल्व हो सकता है और कितनी क्वांटिटी डालेंगे हम इसकी सॉल्यूशन में कि हमारा जो सॉल्यूशन है वो सेचुरेटेड हो जाए। तो ये Ksp की वैल्यू हमें असल में उसकी रिएक्टिविटी के बारे में, उस सॉल्ट की रिएक्टिविटी, स्पैरिंगली सॉल्युबल की रिएक्टिविटी के बारे में बता रहा होता है। और ये बता रहा होता है कि किस हद तक जो है वो सॉल्युबल होगा और किस किस टेम्परेचर के ऊपर जाकर इसकी इतनी अमाउंट जो है वो डिज़ोल्व हो जाएगी। इसकी जो यूनिट है Ksp की वो बिल्कुल कॉन्सेंट्रेशन की यूनिट ही होती है। Ksp की जो यूनिट है वो that is mole per decimetre cube ही है। तो अगर फ़र्ज़ करें जैसे कि हमारे पास एक सॉल्ट है जैसे कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है, और इसकी Ksp की वैल्यू है one ten raise to the power minus eight mole square decimetre six पर डेसीमीटर की सिक्स। तो यानी कि ये वैल्यू हमें बता रही है कि पर पर डेसीमीटर क्यूब सॉल्यूशन में, यानी कि एक लीटर सॉल्यूशन में इसके कितने डिजॉल्व्ड आयंस की जो कंसंट्रेशन होगी वो ये होगी। यानी अगर फॉर एग्जांपल हम one mole calcium carbonate, one mole calcium carbonate का मतलब होता है हंड्रेड ग्राम, यानी इसका अगर हम मॉलिक्यूलर मास निकालेंगे तो वो हंड्रेड ग्राम हो जाएगा। हंड्रेड ग्राम में से सिर्फ इतना, ये बहुत बहुत लेस मिकदार है, यानी आप माइनस एट की मिकदार समझ रहे हैं, यानी कि zero point zero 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 पहले सेवन जीरो उसके बाद वन आएगा, तो ये बहुत थोड़ी मिकदार हल हो रही है हंड्रेड में से। तो ये हमें बता देता है कि किस सॉल्ट जो है वो किस हद तक डिजॉल्व होगा।